नमश्कार आज हम जानेंगे कपाल भाती के बारे में कपाल भाती योग का सबसे सुन्दर और आसान आसन है कपाल भाती संस्कृत का सब्ध है कपाल का अर्थ होता है माथा और भाती का अर्थ होता है तेज कपाल भाती करने से आपके चहरे पर चमक आती है चेहरे पर चमक होना एक स्वस्त व्यक्ति की पहचान है आईए देखते हैं कपाल भाती करने से क्या लाग होता है और इसकी विधी क्या है सबसे पहले किसी आराम दायक आसन पर बैठ जाए अब शिर और रीड की हट्डी को सीधा रखते हुए हातों को घुटने पर रखकर ग्यान मुद्रा में बैठ जाए आँखे बंद कर लें और सरीर को पूरा धिला छोड़ दे अब दोनों नोश्टिल से गहरी सांस ले और पेट की मास पेशियों को सिकोडते हुए सांस को बाहर छोड़े लेकिन ध्यान रहें सांस तेजी से ना छोड़े अब फिर से सांस लें तो पेट की पेशियों पर अधिक जोर ना लगाए सांस अराम से लें इसमें किसी भी प्रकार का प्रियास ना लगाए सुरुवात में दस बार सांस लेने बैठ छोड़ने का प्रियास करें इस चक्र को तीन से पांच बार दोराएं आसन के पूरे होने के बाद सांती का अनुभव करें व्यायाम करने का समय भी नहीं रहता है यही आदत आपको धीरे-धीरे बीमार बना देती है अगर आपके पास समय कम हैं तो कुछ योग और प्राणयाम आसन अच्छा विकल्ब हो सकते हैं कपाल भाती भी उनी में से एक अच्छा विकल्ब है इसलिए इसे नियमित करें, स्वस्त रहें, मस्त रहें, जैहें